Hi guys, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो गाइस आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि अगर आपके बाल बहुत ज़्यादा रफ़ रहते हैं, अगर आपके बाल बहुत ज़्यादा ड्राई रहते हैं, तो आप किस तरह से मैट्रिक्स स्पा को एज अ कंडीशनर यूज़ करके अपने बालों को स्मूथ सिल्की स्ट्रेट बना सकते हैं। आपके बालों की बिल्कुल लुक ही चेंज हो जाएगी। तो गाइज़ वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें और चैनल को कर दें सब्सक्राइब। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Let's get started. तो गाइज़ मैंने अपने बालों में की हुई है ऑयलिंग और मेरे बाल इतने ज़्यादा इनकी हालत ख़राब हुई हुई है ना, नीचे से बिल्कुल मुड़े हुए हैं। तो मेरे बाल ना बहुत ज़्यादा ड्राई रहते हैं, बहुत ज़्यादा रफ़ रहते हैं। तो मैं मैट्रिक्स की पूरी रेंज यूज़ करती हूँ। सबसे पहले तो मैं शैम्पू यूज़ कर रही हूँ। अगर आप किसी भी चीज़ के अच्छे रिज़ल्ट देखना चाहते हैं ना, आपको उसकी पूरी रेंज यूज़ करनी चाहिए। मैट्रिक्स जो मैट्रिक्स के जो प्रोडक्ट है ना, वो बिल्कुल प्रोफेशनल है, बहुत ही अच्छे रिज़ल्ट आपके बालों में देंगे। तो मैं इसका कंडीशनर भी यूज़ करती हूँ, बट वो मेरे बालों पे इतना अच्छा वर्क नहीं करता है। तो मैं इसकी जो स्पा है ना, उसे मैं आज एज अ कंडीशनर यूज़ करूँगी। तो सबसे पहले मुझे करना है हेयर वॉश, शैम्पू यूज़ करना है। आप देख सकते हैं मैं शैम्पू का यूज़ कर रही हूँ। आप देख सकते हैं मैंने कितनी कम क्वांटिटी ली है। आप अपने बालों की लेंथ के अकॉर्डिंग क्वांटिटी लें। बहुत ही अच्छे वाले ये प्रोडक्ट हैं। अगर आपके बाल ना बहुत ज़्यादा ड्राई रहते हैं, बहुत रफ़ रहते हैं, बिल्कुल सूखे सूखे से बाल रहते हैं, अगर आपने रिबॉन्डिंग भी करवाई है, स्मूथनिंग करवाई है ना, तब भी आप इस स्पा को ना एज अ कंडीशनर यूज़ कर सकते हैं। हफ्ते में एक बार आप इसका आराम से यूज़ कर सकते हैं। जस्ट आपको कंडीशनर की तरह यूज़ करना है। आज मैं आपको पूरा तरीका बताऊंगी कि आपको किस तरह से इसे यूज़ करना है। तो सबसे पहले आपने देखा है कि मैंने हेयर वॉश किया। सबसे पहले आपको हेयर वॉश करना है। मैंने अपने बालों में ऑयलिंग भी की हुई थी, तो आप देख सकते हैं सबसे पहले मैंने अच्छी तरह से अपने बालों पे शैम्पू किया है, क्योंकि मेरे बालों में ऑयल लगा हुआ था। सबसे पहले आपको शैम्पू करना है। तो उसके बाद जैसे ही हम कंडीशनर यूज़ करते हैं वेट हेयर पर, वैसे ही हमने स्पा का यूज़ करना है। तो देखिए शैम्पू मैंने कर लिया। अब मुझे मैट्रिक्स स्पा का यूज़ करना है। ये है Matrix Opticare smooth straight professional ultra smoothing mask. तो बहुत ही अच्छा वाला ये मास्क है। इसका प्राइस सिक्स एटी फाइव रुपीज़ है और इसकी हमें बहुत ही ज़्यादा अच्छी क्वांटिटी मिल रही है। अगर आप इसे एज अ कंडीशनर भी यूज़ करते हैं ना, तो छः सात महीने आपका आराम से निकल जाएगा। फोर नाइन्टी ग्राम हमें इसकी क्वांटिटी मिल रही है। इसके रिज़ल्ट इतने ज़्यादा अच्छे हैं। मैंने इतनी ज़्यादा स्पा ट्राई की हुई हैं, इतनी ज़्यादा हेयर मास्क ट्राई की हैं, पर किसी के भी रिज़ल्ट मुझे इतने अच्छे नहीं लगे हैं जितने मुझे इसके अच्छे लगे हैं। तो आप देख सकते हैं कि मैंने इसकी कितनी क्वांटिटी ली है। मेरे बाल बिल्कुल अभी वेट हैं। तो आप देखेंगे कि आप देख सकते हैं कि मैंने इसे अपनी लेंथ पर किस तरह से लगाना है। सबसे पहले आपको अपनी लेंथ पर इसे लगाना है। बालों को ना थोड़ा सा आपको स्ट्रेच करना है, बालों को थोड़ा थोड़ा साथ में खींच कर आपको इस मास्क को लगाना है।
लेंथ पर, लेंथ से स्टार्ट हमें करना है, स्कैल्प पर हमें, स्कैल्प से इसे स्टार्ट नहीं करना, लेंथ पर अच्छी तरह से लगाना है। कम से कम दो से तीन मिनट तक आपको इसे लेंथ पर अच्छी तरह से लगाते रहना है। जैसे हम कंडीशनर यूज़ करते हैं, बस कंडीशनर हम थोड़ा सा लेंथ पर स्कैल्प पर लगाते हैं और फिर हम पानी से अपना हेयर वॉश कर लेते हैं। बट इसमें ना हमें दो से तीन मिनट अपने बालों पर इसे अच्छी तरह से स्ट्रेच करके लगाना है, थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी लेकर बालों में अच्छी तरह से। अब आप चाहे तो दो पार्ट्स में अपने बालों को डिवाइड करके भी लगा सकते हैं। तो देखिए स्कैल्प पर भी मैं लगा रही हूँ, मतलब कि स्कैल्प पर आपको ज़्यादा नहीं लगाना है, बालों में इसे लगाना है। बहुत ही अच्छा वाला मास्क है, मेरी रिकमेंडेशन पर आप इसे ट्राई करके देखिए, आपके बालों की बिल्कुल लुक ही चेंज हो जाएगी। तो देखिए अब मैं साथ में मसाज भी कर रही हूँ बालों बालों पर, लेंथ पर अच्छी तरह से मैं साथ में मसाज कर रही हूँ। कम से कम दो या तीन मिनट के लिए आपको इसी तरह से मसाज करनी है, फिंगर की हेल्प से अच्छी तरह से पूरी लेंथ पर इसे अप्लाई करना है। हर एक बाल पे स्पा अच्छी तरह से लगनी चाहिए, बहुत ज़्यादा हमें इसकी क्वांटिटी नहीं लेनी है। आप इसे एक बार यूज़ करके देखिए, आपके बालों की बिल्कुल लुक ही चेंज हो जाएगी, आपके बाल इतनी ज़्यादा स्मूथ, सिल्की, स्ट्रेट और शाइनी हो जाएंगे। तो देखिए अच्छी तरह से मैं बालों पर मसाज कर रही हूँ और इसके बाद आपको इसे चार से पाँच मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देना है, जैसे हम कंडीशनर लगाते हैं। आप उतनी देर नहा लीजिए या फिर स्क्रब वगैरह कर लीजिए। तो देखिए after four to five minutes अब मैं अपने बालों में पानी डाल रही हूँ। आप देख सकते हैं जैसे हमने, जैसे हम कंडीशनर का यूज़ करते हैं सेम वैसे ही हमें इसका यूज़ करना है। हफ्ते में एक बार आप इसका आराम से यूज़ कर सकते हैं जब भी आप हेयर वॉश करते हैं, कोई भी इसका नुकसान नहीं है। तो आप मेरे बाल देख सकते हैं कि कितने ज़्यादा स्मूथ हो गए हैं। मेरे, मेरी फिंगर्स बिल्कुल फिसल रही थी बालों में से, इतने ज़्यादा मेरे बाल सुंदर हो गए हैं। तो अगर आपने रिबॉन्डिंग करवाई है ना या फिर आपने स्ट्रेटनिंग करवाई है और आपके बाल बहुत ज़्यादा ड्राई रहते हैं, बहुत रफ़ रहते हैं, सब कुछ अच्छे प्रोडक्ट यूज़ करने के बावजूद भी, तो आप ना मेरी रिकमेंडेशन पर मैट्रिक्स स्पा का यूज़ करके देखिए एज अ कंडीशनर हफ्ते में एक बार, आपके बालों की लुक ही चेंज हो जाएगी। आपको अपने बाल इतने ज़्यादा सुंदर लगेंगे कि आपका, आपके हाथ आप, आपके बालों में से नहीं हटेंगे। ट्रस्ट मी गाइस, मैंने खुद ये चीज़ फेस की है, मैंने बहुत से प्रोडक्ट यूज़ किए हैं, बट मुझे इसके रिज़ल्ट इतने ज़्यादा अच्छे लगे कि मुझे लगा आपके साथ मुझे ज़रूर ये शेयर करना चाहिए। तो देखिए अच्छी तरह से मैंने पानी डाला है, जितनी भी स्पा बालों में थी उसे सारा निकाल लिया है। सिर्फ आपको पानी ही डालना है, शैम्पू इसके बाद आपको नहीं करना है। तो मैं टावल ड्राइंग देखिए किस तरह से कर रही हूँ आफ्टर हेयर वॉश। बालों पर ज़ोर ज़ोर से टावल ड्राइंग नहीं करनी है, इसी तरह से आपको टावल ड्राइंग करनी है। अपने बालों को बिल्कुल आराम से पोंछना है, बालों पर ज़ोर ज़ोर से टावल नहीं मारना है। तो अब मेरे बाल जब सूख जाएंगे, एट्टी टू नाइन्टी परसेंट जब मेरे बाल सूख जाएंगे, देखिए आप देख सकते हैं अभी मैंने बालों पर बिल्कुल भी कॉम्बिंग नहीं किया और आप मेरे बाल देख सकते हैं कि कितने ज़्यादा सुंदर लग रहे हैं, स्मूथ सिल्की बाल हो गए हैं।
तो देखिए कॉम्बिंग करने के बाद भी कॉम में एक बाल भी नहीं है, बिल्कुल भी हेयर फॉल इससे आपका बिल्कुल हेयर फॉल भी आपका कम हो जाएगा। आप देख सकते हैं मेरे बाल कितने ज़्यादा सुंदर लग रहे हैं। तो गाइज़ अगर आप भी ऐसी कोई प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं तो आप मैट्रिक्स स्पा का यूज़ ज़रूर करके देखिए, आपको इसके रिज़ल्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छे लगेंगे। I hope guys आपको मेरी ये वाली वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें और चैनल को कर दें सब्सक्राइब। तो गाइज़ आप मेरे बाल देख सकते हैं, एक भी बाल मेरा नहीं निकला और मेरे बाल इतने ज़्यादा सुंदर लग रहे हैं। होप गाइज़ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। मिलूंगी मैं आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, Bye.